नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दो बहुत जबरदस्त स्टॉक। हर कोई उन स्टॉक में ट्रेडिंग कर सकता है, चाहे आप Swing trading करें और पाँच से छह दिनों के लिए आप खरीदारी करके चल सकते हैं। ऊपर के टारगेट भी बताऊंगा। इंपॉर्टेंट ये है खरीदना कहाँ है, बेचना कहाँ है, एग्जिट कहाँ करना है, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है। स्टॉक देखने से नहीं होगा, आप एंट्री एग्जिट पता करें। लास्ट टाइम जो मैंने स्टॉक आपको बताए थे उनमें कुछ टारगेट्स अचीव होते हुए हमें दिखाई दिए। लास्ट टाइम आपको चंबल फर्टिलाइजर एसीसी बताया था। एसीसी में अभी कॉल एक्टिवेट नहीं हो पाई, ब्रेकआउट नहीं हुआ, बट चंबल फर्टिलाइजर अच्छा चल रहा है, पाँच से सात परसेंट के प्रॉफिट अभी भी दे रहा है। भारत बिजली कॉल एक्टिवेट है, टाटा एलेक्सी एक्टिवेट है, ये भी अच्छा प्रॉफिट दे रहा है पाँच से दस परसेंट का, ये भी अच्छा प्रॉफिट दे रहा है पाँच से सात परसेंट का। हैवल्स आपको बताया था पिछले कुछ दिनों पहले, ये भी अच्छा प्रॉफिट देके गया। सन फार्मा में स्टॉप लॉस हिट हुआ है, दो से तीन पॉइंट का बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस था। वोल्टास अच्छा चल रहा है, तो लगभग सारे स्टॉक हमारे अच्छे चलते हुए यहाँ पे दिखाई दिए। उसके बाद बाटा इंडिया में भी जो काफी दिन पहले बताया था, बाटा इंडिया 1550 तक छूकर नीचे फिर आया है। आज की बात करें, आज जो मैंने स्टॉक फाइंड आउट किया है वो है बंधन बैंक। बंधन बैंक एक बुलिश चैनल में फंसा हुआ है और हायर हाइज फॉर्मेशन दे रहा है और हायर लोस फॉर्मेशन दे रहा है। ओवरऑल अप ट्रेंड में स्टॉक है ये। ये स्टॉक जिस तरीके से चल रहा है, मुझे लगता है आने वाले दिनों में आपको इस स्टॉक में ये वाला टारगेट देखने को मिल सकता है 250, 255 और 260 रुपए तक के भी लेवल आपको आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। एंट्री कहाँ करें? एंट्री आप देखो इसमें क्या कर सकते हो, दो सौ अड़तालीस रुपए के ऊपर या तो ब्रेकआउट पे काम करके चल सकते हो, बट ब्रेकआउट पे नहीं करना, थोड़ा सा ये स्टॉक नीचे आ जाए, कहाँ तक आए, जैसे यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ लगातार नजर आ रहा है, यहाँ पे आके कोई बुलिश हैमर या बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बना दे, वहां पे आप खरीदारी करके चल सकते हो। 245, 244 की रेंज में यहाँ पे खरीदारी करोगे तो अच्छा रहेगा 255, 260 के टारगेट के लिए। स्टॉप लॉस बहुत छोटा सा स्ट्रिक्टली मेंटेन रखिए मार्केट में, बहुत छोटा स्टॉक है, हर कोई खरीदारी कर सकता है। वन आवर के चार्ट पे देखो कितना परफेक्ट तरीके से बुलिश चैनल में ट्रेड कर रहा है। डेली चार्ट्स पे देखोगे तो डेली चार्ट पे भी ओवरऑल अगर आप देखो एक रेसिस्टेंस के आसपास आने को तैयार है, तो कहीं ना कहीं इस रेसिस्टेंस के आसपास आपको अपना प्रॉफिट बुक करके चलना है 255 के आसपास। ये लेवल क्रॉस करेगा तो नेक्स्ट टाइम ये 275 की तरफ बढ़ेगा, बट 260 रुपए का लेवल क्रॉस करना इसका इंपॉर्टेंट है 275 जाने के लिए। तो 260 के ऊपर फ्रेश बाइंग आएगी। अभी फिलहाल के लिए 255, 260 टारगेट है। नेक्स्ट स्टॉक है आपके लिए जी एंटरटेनमेंट। जी एंटरटेनमेंट भी मुझे थोड़ा सा बुलिश लग रहा है। स्टॉक अपने जो है डिमांड जोन से काफी हैमर बना के उठा है। मुझे लगता है आने वाले दिनों में एक अच्छी अपसाइड पॉसिबल है इस स्टॉक में। और खरीदारी का करें, खरीदारी आप ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट पे करो, अलर्ट लगा के रखो। आप डेली चार्ट पे मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, ऊपर से वन टू थ्री फोर फाइव काफी सारे पॉइंट टच हो रहे हैं। इसके ऊपर कोई बुलिश कैंडल ओपनिंग भी हो जाए, क्लोजिंग भी हो जाए, ओपनिंग क्लोजिंग, तब आप कुछ दिनों के लिए खरीदारी करके चल सकते हैं for a target of two hundred and two zero five rupees तक के टारगेट के लिए।
स्टॉप लॉस कहाँ मेंटेन करें, जो लोग ब्रेकआउट पे काम करेंगे, यहाँ पे कोई ग्रीन कैंडल बनेगी तब काम करेंगे। ये जो रेड कैंडल बनी है इसके नीचे का आप स्टॉप लॉस रख के चल सकते हैं। 75 मिनट्स के चार्ट पे देखो ट्रेंड लाइन कितनी अच्छी तरह परफेक्टली वर्क कर रही है। तो ब्रेकआउट पे आप लोअर टाइम फ्रेम पे ट्रेड कर सकते हो, 75 मिनट पे या 15 मिनट पे। जो लोग इंटरडे ट्रेड करते हैं 15 मिनट के चार्ट पे एंट्री कर सकते हैं। वहां पे कोई एक अच्छा आपको वॉल्यूम मिल जाए, तकड़ा वॉल्यूम, और कोई कैंडल ऊपर क्लोज हो जाए ओपनिंग, तो 15 मिनट के चार्ट पे आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, एंट्री आपको मिल जाएगी बहुत परफेक्ट। जो लोग यहाँ भी 190 के आसपास भी एंट्री करेंगे तो स्टॉप लॉस आपका 5 रुपए का हार्डली रहेगा। वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे न्यू है तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए and press the bell icon ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching this video.
It's not a game. It's a rage thing.